इस वाटरमाट बाल दीदेगे फोकस करिए हम लोग कौन सा बुक का सम कर रहे भई बास्तु अंदास का कितना नंबर है हम लोग का सेबन नंबर जिनके पास बुक है बुक खोल करके सम देख लेंगे और जिनके पास बुक नहीं रहेगा थाल्सपनेल सम रहेगा और वेड़ो में बहुत सम रएगा अप सम पहले देखेगा फिर समार्स कर लेगा सुनिए यह आम लोग का इंवस्ट्मेंट का फॉर्मेट हे और तीछ पाम्म में हम फॉर्मेट को बनाएए हैं पर्टिकुलर अवांट का भी तीन कॉलम होगा नॉमिनल इंटरस्ट कॉट्ट उपर में लिख देंगे इन दा बुक सब जिसका नाम दिया रहागा उसका नाम भर देंगे और सम में दिया हुए 10 पर सेंगे रहेंट लिख देंगे अरी जब ज़िए जब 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 कंपनी झाल लिखेंगे है जब जब चे लोगा का लिखेंगे हैं और जब जब गूंपरी तो इके यह भी दर्शलीन ऴ्ह differently infli men pil मोट रोगता है कि हमस्ट खरेंड टाइम में प्रोकरिज सब्सक्राइब करेंगे क्योंकि मालीज़ीं यह समानद न दो रपिया किसी और को दे दिए तो समझ रहें क्या बोल दोगा होगा हैं ब्रोकरिज होगा हमेशा पर चार्ज पर चार्ड होगा और और नोमिनल का मतलब होता प्रेस वैल आईगे रोग सम देखते हैं सम में क्या दिया हुआ है सम देखें सबी लोग Mr. Pramis Das Heald 2010% dimento at Rs. 110 on 1st January 2017 1st January 2018 को 200 डिवेंचर वोल्ड करके रखा है the face value दिया हुआ 100 रुपिया मानने सारा डिवेंचर का face value मानने nominal value 100 है उसके बाद देखे interest on the venture payable yearly 31 December इसी रमड़ी के दिये interest payable 31 December उसके बाद देखे the following were his transaction in the same venture during 2018 148 को बाउठ हो रहा 400 डिवेंचर कम interest एकस इंट्रेस्ट का मतलब होता है amount में interest जोड़ा हुआ है amount में interest जोड़ा हुआ है उसके बाद देखे 1888 को बाउठ हुआ है 240 डिवेंचर axe interest है axe interest का मतलब amount में interest जोड़ा हुआ नहीं है 198 को sold हो रहा 300 डिवेंचर कम interest है कितना घर के भाई 111 कम interest का मतलब amount में interest जोड़ा हुआ है he paid brokerage on purchase price और sale proceeds of देवेंचर 0.025 for a rupee and transaction transaction tax 0.01 मना brokerage 0.025 plus 0.01 add कर लेंगे हमारा क्या आजागा भाई brokerage आजागा समझ रहे अब आईए हम लोग एक ही करके संपो करते हैं पहले लिख दिए security उसके पास आगे से 20 securities उसके पास इसको लिख देंगे 2-0 200 into 100 कितना हो गया 25,000 और 200 into 110 कितना हो गया 25,000 तो जितना तारीक को हम क्या करेंगे purchase sale करेंगे या जितना तारीक को हमारे पर transaction रहेगा वहाहें से पिछला date पुरा मुंड़ी उठाके पिछला date मुंड़ी उठाके देखें तो कौन सा हो रहा 31,12 कौन सा बोली है 31,12 हो रहा मना कितना दिन हो रहा कोई interest नहीं हो गया उसके बाद देखे 1418 को हम purchase किये सबाल में देखे 1418 को हम purchase किये चारच दिवेंचर कितना करके भाई 108 करके 108 करके हम लोग purchase किये तो पहले face value लिखेंगे 400 x 140,000 चारच दिवेंट पेस बैलू सबका 100 है फुना हाथ उस्टा पड़ी 1418 को खरते हैं तो 1418 से पीछे तुरह मुंड़ी उठाके 31 कितना महीना हो रहा तो 40,000 का 10% ती महीना पर लिखेंग अब वर्किंग करना परेगा इसका क्योंकि purchase में ब्रोक्रेज बेग्राइड करना है तो यहाँ देखे वर्किंग की है 148 अब पर्चे 400 x 108 करके खरिद रहें तो 400 x 108 43,200 आड करेंगे ब्रोक्रेज तो ब्रोक्रेज क्या है 0.025 plus 0.01 मानने 0.035 समझ पारें तो 43,200 0.035 करेंगे तो कितना हागा 1512 काम इंट्रस्ट तो इंट्रस्ट लेज करना होगा इंट्रस्ट कितना निकला है यहाँ एक हजार लेज करके 4712 यहाँ लेगे फिर एक्टो पर्चे जुआ है कब पर्चे जुआ 4818 को 4818 को पर्चे जुआ 240 24 1818 को पर्चे जुआ कितना महीना हो रहा 7 मन्त 24,000 का 10% 7 मन्त के लिए वर्किंग करना परेंगा वर्किंग करना परेंगा क्यों कि ब्रोक्रेंग 240 इंट्रस्ट लेज नहीं आड करेंगे इसमें इंट्रस्ट लेज नहीं होगा क्यों आक्रस्ट inom अमाउंट में इंट्रस्ट दो रहा हुआ नहीं है जुक्त चाहिरू क्या हुआ 300 जितना तारी को पर्चे सेल होगा वहां से पीछा मुंड गुरा के देखेंगे पहला क्लास में अच्छा से एक्सप्लेन है जो लोग क्लास नहीं किये पहला क्लास देखेंगे तो 30,000 का 10% 30,000 का 8 मीन अगे लेक न ओठादा से भी शेक्स बारा मुंड उठागे देखेंगे तो 8 मीन होचा कितना मीन होता हम लोग का 8 मीन तो 30,000 का 10% 8 मीन के लिए कितना होगा दो हज़ा वर्किंग करना परेगा और कम इंट्रस्क नहीं खाये तो शोल्ड 300,000 का लेस करिया इंट्रेस्ट और लेस करेंगे ब्रोकरेज लेस क्या करेंगे हम लोग तब ब्रोकरेज 33,300 का 0.035 0.035 लेस कर देंगे कितना आगे हम लोगा 3,134 3,134 अब देखिए 3,134 आ लिख देंगे अब सोल्ड करेंगे तो या तो प्रॉफिट होगा या तो लाउस होगा सोल्ड करेंगे तो या तो प्रॉफिट होगा या तो तो सोल्ड का स्केस में हम क्या लेस करेंगे से कॉस्ट क्या हैं Сам लोग पूस्ट नीमाला रहेगाज़ हैं समझे और सब बोल देगा कि वेटे डेज निकालना हैं तो वेटे डेज निकालना है जैसे हम फर्स्ट क्रास में वेटे डेबरेज भी लोगों को दिखाये थे कि वेटे डेबरेज का कैमुलेशन कैसे होगा हम लोग फीफो में शट से निकाल रहे हैं फीफो का मतलब फॉस्ट ही फॉस्ट हम कितना का बेच रहे हैं फेस्ट वाली बताईए तो थीस अजर कितना का प्राइश वाला कितना है जान कितना में खड़ेंगे से खती कितना हो रहा है फाइंफ फॉस्ट को फटोने को कितना दिया हुआ है बत्तीस ज़्यान ऊसओ चोसट फवाधा की घाटा अरे कॉस्त है 32,94 अमनोगो का 2830 कितना लोस होगा अमनोगो लोस होगा तो credit में लिखेंगे लोस होगा तो credit में और profit होगा तो debit में अमनोकों लोस होगा है कितना तो लोस हुगा है 에서도 saturation met लोस होगा 2830 accounting year sum में बोला closing drive 31 December को sum में बोला करता ह کंपनी से क्या मिलने वाला एंट्रेस लिखेंगे और । 뉴스 पार्राइब भाइं नेर्स फिर्साफ तो आ टोतल हमारे पास कितना है बुक्तिस तजयार और चालेश्ट सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो 59,000 का कितना पर्षेंट 10% कितना महीन आके लिए पूरे साल के लिए तो 59,000 का 10% पाच शेजार नौस अब तो कुछ है नहीं इधा जो रेंगा इधा घड़ा देंगा फुरा ये अट करके बताईए कितना हो रहा 89 कॉस्ट वाला बताईए ग्री कॉस्ट वाला बताईए तो फुरा जोर के ये कॉस्ट पास्ट ये 89,89 में से आखडा देंगा 59,000 का स्ट इधा जो रहेंगे ये इधा घडाएंगे था पाच बताईगे कितना हो रहा 97,046 97,046 चरिक से क्ते के या ना 97,064 4,000, 0,124 64,000? 0,124 इंट्रेस्ट इधर जादा है इंट्रेस्ट हम लोग का इधर जादा है इधर जो रेंगे इधर? और PN में ट्रांसपर कर जाएंगे इंट्रेस्ट लेग रहा तो PN में जाता है पुरा पता है कितना हुर लिख देंगे 200 500 500 500 500 समझ गा है आप लोग 31 तरह पूलीख देंगे समझ पारे क्या अन्सी य हन्म 31 तरह को है लोग बाई-बाई-बाई-बेलन्स раж पी-फ Сам neighborhood कभी